Hello my dear friends, welcome to Exam Guru ji. आज का जो हमारा वीडियो है वो भी आरसीसी से ही रिलेट करता है। इसमें आरसीसी के हम 10 क्वेश्चन करेंगे। आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि आपने आउट ऑफ 10 में कितना स्कोर किया है। सो, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन होता है उसे भी प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। आज की जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो देखिए, द टेंशन रेनफोर्समेंट जो होती है इन ए बीम में, आल्सो हम उसको एक और नाम से जानते हैं, वो क्या नाम है? टेंशन रेनफोर्समेंट जो हम बीम में प्रोवाइड करते हैं उसका एक और नाम है, वो क्या है? मेन स्टील है, H Y S T बार है, या माइल्ड स्टील बार है, या फिर ये सभी है। क्या है उसका दूसरा नाम? तो H Y S T बार जो होती है ये एक स्टील का नाम है, माइल्ड स्टील जो होती है ये भी स्टील का नाम है, तो उसको हम बोलते हैं main steel. Option number A हमारा एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Wearing of beam spanning more than 5.5 metre should not be less than. अगर हमारा कोई बीम है उसकी स्पैनिंग जो है वो 5.5 मीटर से ज़्यादा है तो उसकी वेयरिंग जो होती है वो हम किस वैल्यू से कम नहीं रखते हैं, should not be less than, यानी कि ग्रेटर देन होनी चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए। पहले हम इससे कम से बात कर लेते हैं कि अगर 5.5 मीटर से कम है तब क्या आंसर रहेगा, और अगर हमारा 7.5 मीटर से ज़्यादा है तब हमारा क्या आंसर रहेगा। अगर 5.5 मीटर से कम है तो हमारा आंसर 200 mm रहेगा। ग्रेटर देन 5.5 से लेकर 7.5 है तो हमारा आंसर 300 mm रहेगा, और ग्रेटर देन 7.5 है तो ये रहेगा। तो हमसे पूछा गया मोर देन है पाँच, पाँच पॉइंट पाँच, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी वीडियो का फायदा मिल सके। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Splicing of bar at one section should not exceed. Splicing जो होती है बार की आपको पता ही है, स्प्लाइसिंग जो होती है अगर किसी बार का डायमीटर 36 mm से ज़्यादा हो जाए तो हम स्प्लाइसिंग नहीं करते हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि splicing of bar at one section वो कितने परसेंट से एक्सीड नहीं होनी चाहिए, 30%, 40%, 50% या फिर 60%। तो वो 50% से एक्सीड नहीं होनी चाहिए। सी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
अब ये क्वेश्चन जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन देखिए, the maximum shear stress for M thirty grade of concrete is. Maximum shear stress किसके लिए, M thirty grade of concrete के लिए कितना होता है मैक्सिमम वैल्यू। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे केसेस होते हैं, जैसे कि एक केस होता है हमारे पास एम पंद्रह, इसके लिए भी मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस की वैल्यू होती है। तो एम पंद्रह के लिए जो होती है वैल्यू वो टू पॉइंट फाइव न्यूटन पर। तो यहाँ पे एम थर्टी के लिए पूछा गया है, एम पंद्रह के लिए मैं आपको बता देता हूँ, एम पंद्रह के लिए जो वैल्यू होती है वो two point five newton पर एम एम स्क्वायर होती है। मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस की वैल्यू एम पंद्रह के लिए दो पॉइंट पाँच न्यूटन पर एम एम स्क्वायर होती है। उसके बाद एम ट्वेंटी का केस आता है हमारे पास, एम ट्वेंटी का केस, तो उसके लिए जो वैल्यू होती है two point eight newton पर एम एम स्क्वायर होती है। एम थर्टी के लिए यहाँ पे गिवन नहीं है, ये हम कोई भी आंसर नहीं रहेगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन जो है वो हमने सेम ही लिखा है यहाँ पे, मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस की वैल्यू एम थर्टी के लिए कितनी होती है। The maximum shear stress for M thirty concrete grade. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर देखिए ए में जो दिया गया है वैल्यू, ये एम ट्वेंटी के लिए वैल्यू दी गई है, ये वैल्यू जो दी गई है एम ट्वेंटी फाइव के लिए दी गई है, ये वैल्यू जो है एम थर्टी के लिए दी गई है, एंड ये वैल्यू जो दी गई है वो एम थर्टी फाइव के लिए दी गई है। तो थर्टी के लिए पूछा गया ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक और वैल्यू होती है एम फोर्टी के लिए, तो एम फोर्टी के लिए जो होती है वो four point zero newton पर एम एम स्क्वायर होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, three point five newton पर एम एम स्क्वायर। अगला क्वेश्चन है, when hook are form in deform bar internal radius जो होता है of bend should be at least dash times the diameter of bar. आपको जब भी हुक बनानी है, हुक्स जो होती है किस कौन से बार की, H Y S T bar जो होती है हमारे पास, डिफॉर्म बार जो होती है उसकी आपको हुक बनानी है। तो यहाँ पे इंटरनल रेडियस जो होता है उसके बारे में पूछा गया है, किसके लिए internal radius of bend should be at least dash time of the diameter. जो आप बार यूज कर रहे हैं, जैसे कि टेन एम एम की बार है तो उसके बार का कितने परसेंट होना चाहिए, कितने टाइम्स होना चाहिए। तो H Y S T bar के लिए फोर टाइम्स का होना चाहिए, और जो प्लेन बार होती है, माइल्ड स्टील बार जो होती है उसके लिए टू टाइम्स होना चाहिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the size of RCC section depend on. जो आरसीसी का सेक्शन होता है उसका साइज जो होता है वो किस वैल्यू पे डिपेंड करता है, कोडल जो कोड में दिया गया होता है उसके बारे में, या फिर ग्रेड ऑफ कंक्रीट पे, या फिर grade of steel and concrete दोनों पे, या फिर ग्रेड ऑफ स्टील, किस पे डिपेंड करता है आरसीसी सेक्शन का साइज जो होता है वो। तो वो ग्रेड पे डिपेंड करता है। तो ग्रेड किसका, स्टील और कंक्रीट दोनों का ग्रेड पे डिपेंड करता है। सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, according to Indian standard 456 2000 what is the maximum spacing that is allowed for vertical steps in a simply supported beam. हमारा जो इंडियन स्टैंडर्ड का कोड है, इस कोड के अकॉर्डिंग मैक्सिमम स्पेसिंग जो होती है जो कि वर्टिकल स्टेप्स के लिए अलाउ की गई है, किस केस में, सिंपली सपोर्टेड बीम के केसेस में कितनी होती है, तीन सौ एम एम, चार सौ एम एम, पाँच सौ एम एम या फिर छः सौ एम एम। तो वो होती है तीन सौ एम एम। ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर लिखिए कि आपने आउट ऑफ टेन में कितना स्कोर किया है, और वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले ताकि उनको भी आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगला क्वेश्चन देखिए, the ratio of allowable bond stress in deform to that of plane bar is about. यहाँ पे बॉन्ड स्ट्रेस जो होता है उसका रेशियो पूछ रहा है एच वाई एस टी यानी कि deform bar to that of plane bar के बारे में। इन दोनों का रेशियो जो होता है वो कितना होता है यहाँ पे ये पूछा गया है। एक पॉइंट दो होता है, एक पॉइंट चार होता है, एक पॉइंट छः होता है या फिर एक पॉइंट आठ होता है। सो आपको पता ही है प्लेन बार जो होता है उसका और H Y S T बार का जो रेशियो होता है, यानी कि H Y S T बार जो होता है उसका बॉन्ड स्ट्रेस जो होता है वो सिक्सटी परसेंट ग्रेटर देन होता है प्लेन बार के मुकाबले, यानी कि सिक्सटी परसेंट। यानी कि प्लेन बार का अगर बॉन्ड स्ट्रेस वन है तो इसका प्लेन बार का कितना हो जाएगा, वन पॉइंट सिक्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का। क्वेश्चन क्या बोल रहा था, dimension of a beam need be changed if the shear stress is more than. यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि हमारा बीम है उसकी डिमेंशन मान के चलो कि जितनी भी डिमेंशन है वो टू हंड्रेड एम एम है, तो बोल रहा है कि उसकी डिमेंशन हमें चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है अगर हमारा शेयर स्ट्रेस जो है वो मोर देन है। किस वैल्यू से मोर देन है, पाँच के जी सेंटीमीटर स्क्वायर से या फिर दस के जी सेंटीमीटर स्क्वायर से या फिर पंद्रह के जी सेंटीमीटर स्क्वायर से या फिर बीस के जी सेंटीमीटर स्क्वायर से।
हमें अपने बीम की जो डिमेंशन होती है उसको चेंज करने की ज़रूरत तब पड़ती है जब हमारा शेयर स्ट्रेस जो होता है वो 20 के जी सेंटीमीटर स्क्वायर से ज़्यादा हो तब। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 10 क्वेश्चन। कमेंट बॉक्स में स्कोर लिखिए अपना कि आपने आउट ऑफ 10 में कितना स्कोर किया है, और वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। थैंक यू फ्रेंड वीडियो को देखने के लिए।